So hello friends, अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं Graham's law of diffusion. तो ये लॉ बोलता है कि under the similar conditions of temperature and pressure, यानी कि हमने इसमें प्रेशर एंड टेम्परेचर को जो है वो कांस्टेंट मान लेना है। एंड then क्या होता है, the rate of diffusion of gases are inversely proportional to the square root of their densities. तो जब हम टेम्परेचर एंड प्रेशर को कांस्टेंट मानेंगे तो जो रेट ऑफ diffusion है, अब diffusion होता है कि जैसे कई बार हम अगरबत्ती जलाते हैं तो उसका जो धुआं है वो हमारे पूरे चारों तरफ जो है कमरे में फैल जाता है, तो उसी को बोलते हैं हम diffusion. मतलब गैस के मॉलिक्यूल्स धीरे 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 जितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर सकते हैं वो सारा का सारा वो ऑक्यूपाई करने लगते हैं और उस प्रोसेस को बोलते हैं हम diffusion. तो रेट ऑफ diffusion यानी कि कितनी जल्दी वो जो है सारा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेंगे वो होता है inversely proportional to the square root of density, यानी कि डेंसिटी का जो स्क्वायर रूट होगा उसको जो है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा उसकी। मतलब मैथमेटिकली हम इसे लिखेंगे आर यानी कि rate of diffusion is inversely proportional to the density का अंडर रूट। देखो ये डी और ये डेंसिटी, डेंसिटी को हम डिनोट कर रहे हैं यहाँ पे डी से, और इस सेम चीज़ को हम लिख सकते हैं R one by R two is equal to under root of D two upon D one, अगर हम दो गैसेस की बात करें तो। अब फर्स्ट गैस के आर वन देखो इसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है डी वन, और are to का देखो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है यानी कि ऊपर जाके अंडर रूट डेंसिटी का वो है डी टू। अब where R is the rate of diffusion and D is the density of gas. अब हम जो है इसकी derivation करेंगे एंड इसकी derivation हम करेंगे Kinetic Gas Equation से। तो Kinetic Gas Equation जैसे कि हमने पढ़ी है, P V is equal to one by three M N U square and उसके बाद हम लिख सकते हैं देखो जो एम एंड एन है, देखो एम है uh, एक सिंपल मॉलिक्यूल का मास और एन है टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। अगर जितनी एक सिंपल मॉलिक्यूल का जो मास है उसे हम टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो बन जाएगा हमारा total mass of the gas, जिसे हम डिनोट करेंगे कैपिटल एम से। तो हमने लिखा है M cross N is equal to capital M, क्योंकि ये बन गया टोटल मास। यही चीज़ हमने यहाँ पे लिख दी। एंड then हमने क्या किया, you square को जो है हमने यहाँ पे अलोन रखा और बाकी की जो चीज़ें हैं उन्हें हमने सेपरेट कर दिया। तो जो हमारी सेपरेट चीज़ें गई वो हमारी बन गई थ्री पी वी अपॉन एम। अब देखो ये बन रहा है वी अपॉन एम। अब जी तो वी है इसे हम नीचे ले आएंगे तो ये बन जाएगा three P as it is and M upon V, क्योंकि जब हम वी को नीचे ले आएंगे मतलब नीचे अगर हमको लाना होगा तो इसे एम के नीचे रखेंगे। अगर हम सिंपल मैथ्स इसमें देखें तो जो वी है वो वापस ऊपर जाके यही टर्म बना देगा। तो देखो यहाँ पे बन रहा है हमारा mass per unit volume, M upon V बन रहा है मास पर यूनिट वॉल्यूम, जो कि होता है हमारा डेंसिटी। तो हम ये बन जाएगी हमारी टर्म फिर U square is equal to three P upon D यानी कि density, U as it is and U जो स्क्वायर है वो उस साइड जाके बन गया अंडर रूट, तो ये बन गया U is equal to under root of three P upon D.
Now the rate of diffusion of gases is directly proportional to the speed of gas molecules. इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारी गैसेस जब डिफ्यूज़ होंगी तो वो डिपेंड करती हैं कि कितनी स्पीड है गैस मॉलिक्यूल्स की। फॉर एग्जांपल जैसे अब अगर अगरबत्ती का धुआँ जा रहा है, अगर हम उसे फूंक मारें तो वो फटाफट जो है कमरे में फैल जाएगी। ऐसा तब होगा क्योंकि जब हमने उसको ब्लो किया, जब हमने फूंक मारी, जो उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो जो गैस मॉलिक्यूल्स हैं वो फास्ट फास्ट रन करने लग गए, जिसकी वजह से क्या हुआ कि वो जो है जल्दी जल्दी डिफ्यूज़ होने लग गए। तो हम बोल सकते हैं कि rate of diffusion is directly proportional to the speed of the molecules. तो हमने लिख दिया U is directly proportional to R, जहाँ पे U है speed of molecules and R है रेट ऑफ diffusion. अब देखो एक देखो हमारे पास, देखो हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन ये थी और सेकंड इक्वेशन ये थी, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर करेंगे। तो जब हमने इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर किया तो हमारे पास रिजल्ट आया, वो आया U is directly proportional to R is equal to under of three P upon D. देखो एक इक्वेशन हमारे पास ये थी और एक इक्वेशन ये बन गई। अगर हम इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर करें तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो आएगा U is directly proportional to R एक ये चीज़, और यू किसके बराबर है, इसके बराबर, तो आर भी इसके बराबर हो जाएगा। तो ये बना U is directly proportional to R equal this और R is equal to this बन गया। अब यहाँ पे जो हमारा प्रेशर है वो तो कांस्टेंट है और थ्री तो है ही हमारा कांस्टेंट, एंड इस बेसिस पे हम बोल सकते हैं कि R is directly proportional to under root of one by D, और यही हमारा Graham's law of diffusion था। तो Kinetic Gas का इक्वेशन का यूज़ करके हमने जो है Graham's law of diffusion को प्रूव कर दिया। एंड uh, ये जो सारा हमने अभी किया, इसके जो नोट्स हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं।